नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है किशन और स्वागत है आपके अपने YouTube channel tech with Sharma में। गाइज आज की वीडियो होने वाली है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि गाइज आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बेसिकली बताने वाला हूं कि गाइज आप लोग अपने Oppo Reno five के डिवाइस में, हाँ गाइज Oppo Reno five के फ़ोन में गाइज यहाँ पर अपना control centre change कैसे कर सकते हो। बेसिकली यहाँ पे हमारा कंट्रोल सेंटर यहाँ पे गाइज देख सकते हो, जो कि नहीं हमारा सिस्टम से है, सिस्टम सेटिंग वाला कंट्रोल सेंटर है। बट गाइज मैं आपको अभी यहाँ पे चेंज करके बताऊंगा कि गाइज आप लोग अपने डिवाइस में कंट्रोल सेंटर को चेंज कैसे कर सकते हो। कंट्रोल सेंटर होता क्या है, कंट्रोल सेंटर के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो आप लोग ये ऊपर से नीचे स्क्रॉल करके डाटा ऑफ ऑन करते हो, वाईफाई ऑफ ऑन करते हो, टॉर्च ऑन ऑफ करते हो और ब्लूटूथ कुछ भी, तो ये जो सब सेटिंग्स है किसमें है, कंट्रोल सेंटर में है। तो आप लोग इसका लुक कैसे चेंज कर सकते हो, नया कुछ कर सकते हो कैसे, तो वीडियो पर बने रहे कंटिन्यू। वीडियो को गाइस बिल्कुल भी स्किप मत करो, वीडियो को पूरा फुल वॉच करो ताकि यहाँ पे आपको फुल डिटेल समझ में आए कि यहाँ पे कंट्रोल सेंटर चेंज होता कैसे है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ज़्यादा बातें न करते वीडियो को स्टार्ट करेंगे। प्ले स्टोर में जाना है एंड प्ले स्टोर में जाके आपको एम आई कंट्रोल सेंटर को सर्च करके डाउनलोड कर लेना है। एम आई कंट्रोल सेंटर यहाँ पे जो कि देख सकते हो, ये यहाँ पे देखो गाइज, इसी को आपको करना है डाउनलोड, यही आपको कर लेना है डाउनलोड। ध्यान से देखो लोगो ऐसा कुछ होगा, क्योंकि जब तक आप इसे नहीं करोगे तो हम आप लोग दूसरा अगर कर लेते हो और हम इसका वीडियो बनाए हैं जिससे बाद में कहोगे नहीं है, गलत है, बेकार है, ये है, वो फेक है, सब इससे अच्छा है आप लोग ध्यान से देख के इसको डाउनलोड कर लो अगर चेंज करना है तो। फिर ओपन करेंगे एंड ओपन करने के बाद यहाँ से आपको और ट्राई लिमिटेड वर्जन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ से डबल सिम पे क्लिक करके अलाउ कर देना है, यानी परमिशन दे देना। एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करके यहाँ पे ग्रांट परमिशन देना है। ग्रांट परमिशन देने के लिए यहाँ पे अलाउ करना है बस। अब यहाँ से बैक चले जाना है एंड not working फिर से क्लिक करना है, फिर से ऑफ करना है, स्टॉप, फिर से इनेबल अलाउ। अब यह वर्क करेगा, देखना गाइज यह ओपन हो गया। अभी ओके पे क्लिक कर लेना है। ओके हुआ ना चेंज, देखो चेंज हुआ कि नहीं हुआ। ये तो हमने आपको बता दिया कि आप लोग कंट्रोल सेंटर चेंज कैसे करोगे, नया लगाओगे कैसे, लेकिन इसकी सेटिंग के बारे में अगर हम बताएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। अगर आप लोग ज़्यादा जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, मैं एक नेक्स्ट वीडियो ला के बता दूंगा, अपलोड कर दूंगा और सब कुछ डिटेल में बताऊंगा जिससे आप लोग समझ पाओगे। फिलहाल कुछ बता दे रहा हूँ। लेआउट से जाके आप लोग यहाँ से साइज चेंज कर सकते हो, कलर से कलर यानी सब बैकग्राउंड कलर, टेक्स्ट कलर सब चेंज कर सकते हो। डाटा यूजेज में आप लोग अगर चाहते हो show today usage, mobile usage, data सब कुछ कंट्रोल सेंटर में शो, तो इसको इनेबल करना पड़ेगा, ये सब ओके करके, ठीक है। यहाँ से नोटिफिकेशन बार, यहाँ से कंट्रोल सेंटर, ये चेंज हो गया। अगर विश्वास नहीं हो तो यहाँ देखो होम से भी किया तो वही आ रहा है, कैसा हुआ ये इनेबल करने से। ऐसे करके गाइज आप लोग अपने डिवाइस में कंट्रोल सेंटर को कर सकते हो चेंज एंड नया लगा सकते हो। तो बस गाइज आज की वीडियो बस इतनी थी। I hope ये वीडियो आपको जो पसंद होगी। वीडियो अगर अच्छे लगे तो लाइक कर लीजिए। एंड गाइज कोई भी प्रॉब्लम कोई भी इशू आता है आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दूंगा। और हाँ गाइज अगर आप इस चैनल पर नए हो और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो को देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब करने के साथ साथ गाइज बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि हमारी हर वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो गाइज फिर मिलेंगे किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम।